Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, अब आपका micro economics का एग्जाम बहुत ही नज़दीक है और मैक्सिमम स्टूडेंट जो कि अब स्टार्ट कर रहे हैं पढ़ना, उनके मन में एक सवाल है कि सर अब हमें एग्जाम कितने क्लोज हैं, तो इतना बड़ा, इतना लेंथी सिलेबस और इतनी सारी वीडियोस को हम किस तरीके से अब देखें, कवर करें, और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप हमें बता दीजिए। तो उसी से रिलेटेड आज का study plan है कि आगे वाले, आने वाले जो कुछ दिन बचे हैं आपके पास में, उसमें आपका study plan क्या रहना चाहिए। तो सबसे पहले अभी तक जिन्होंने कुछ भी स्टार्ट नहीं करा हुआ वो आज के study plan को फॉलो करेंगे, तब भी वो एक अच्छे स्कोर से पास हो जाएंगे। तो अब आपके पास होने के लिए ये लास्ट मंत्र दे रहा हूँ, एग्जाम का बिल्कुल पास है, एग्जाम से एक दिन पहले का कोई भी मंत्र नहीं होगा। ये लास्ट है, कुछ समय आपको मिला हुआ है एग्जाम की तैयारी करने का, अब इस पे आप फॉलो कर लीजिएगा और यहाँ पर आपके पास में एग्जाम निकालने की पूरी पॉसिबिलिटीज आपके पास में रहेंगी। सबसे पहले आप हमारे एप्लीकेशन पे जाते हैं, क्लास किस तरीके से देखनी है, किन वीडियोस को देखनी है, मैं वो आपको वो समझा रहा हूँ। सबसे पहले आप हमारे एप्लीकेशन पे जाएंगे Shiksha Dham, और उसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। कोर्स आपके पास में micro economics है और micro economics से कोर्सेज में जाते हैं आप, तो यहाँ पर आपके पास में कंटेंट में आप जाएंगे तो कंटेंट में आपके पास में इंपॉर्टेंट कॉन्टैक्ट नंबर है, जहां पर आपके पास में डाउट्स के लिए कॉन्टेक्ट कर सकते हैं आप, आ, WhatsApp पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद micro economics इंपॉर्टेंट क्लासेस की अगर मैं बात करता हूँ, ये डेमो क्लासेस हैं आपकी, जो कि कोई भी बच्चा जो नया बच्चा जुड़ रहा है वो भी डेमो पहले देख सकता है, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। डाउट आपको कैसे पूछना है सर से, इसकी वीडियोज हैं, ये सब तो है, लेकिन आप सवाल है कि study plan क्या रहे। ऑलरेडी मैं एक study plan आपके पास में डिस्कस कर चुका हूं, डाल चुका हूं, उस पर को आप फॉलो कर सकते हैं अगर आप करेंगे तो। लेकिन आज के अकॉर्डिंग जो एग्जाम इतना क्लोज हो गया, इसके अकॉर्डिंग आपके पास में study plan क्या है, तो इसके अंदर आपके पास में जैसे कि आप लेटेस्ट क्लास में जाते हैं और आपके पास में देखिए important questions and answer with answer, ये स्टार बना हुआ है इसके पास में। आप इस पे गए तो आपके पास में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलता है और ये कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आपको ये चैप्टर वाइज हैं, यूनिट वाइज है, आप सीक्वेंस में इसको आप पढ़ सकते हैं। अब बच्चे, बहुत सारे बच्चे ये पूछ रहे हैं सर किस सीक्वेंस में पढ़े, तो यही सीक्वेंस है, आपको इसी सीक्वेंस में पढ़ना है। सबसे पहले चैप्टर वन, scarcity, problem of scarcity and choice, ये चैप्टर वन है। इसी सीक्वेंस में पढ़िए, किस सीक्वेंस में पढ़ना है अगर आप बार बार पूछेंगे तो मैं आपको एक बार फिर कह देता हूं, आप इस सीक्वेंस में पढ़ें जिस सीक्वेंस में मैंने आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवाया है। पहला क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहां से देखने को मिलेगा, पहला क्वेश्चन। और आपके पास में ये, इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कितने हैं, इसमें तीन आपके पास में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Explain the concept of opportunity cost and discuss how it's related to the problems of the choice between the alternatives. Write a short note on the production possibility curve. ये question, how is the production possibility curve used to explain the concepts of the scarcity. ये तीनों क्वेश्चंस आपको जो स्केर्सिटी की वीडियो मिलेगी उसके अंदर आपको करवाया हुआ है। और इसी के चॉइस में आपके पास कुछ क्वेश्चन इस तरह के देखने को मिलेंगे। Movement from the point with the A point to the production, ये मूवमेंट हो गया, पीपीएफ के अंदर का पॉइंट क्या डिनोट करता है, पीपीएफ के बाहर का पॉइंट क्या डिनोट करता है, ये। तो ये टॉपिक पढ़ लें आप सबसे पहले। अब ये टॉपिक जैसे कि फर्स्ट टॉपिक है, तो आप कहेंगे सर ये फर्स्ट टॉपिक के क्वेश्चन तो समझ में आ गया, अब हम इसकी वीडियोस को, इसके कॉन्सेप्ट को कैसे समझे? क्वेश्चन पढ़ लिया, टेन ईयर तक समझ में नहीं आ रहा है, रट्टा मारना पड़ रहा है, दिमाग से भूल रहे हैं। सबसे पहले आप लोग याद करना बंद करो, मैं आपको बार बार कहता हूं। अब आपसे ये क्वेश्चन मैंने वीडियो में समझा रखा है, समझाया हुआ है, बताया हुआ है कि ये चीजें है क्या, किस चीज से रिलेटेड है, क्या इसमें डिस्कशन करना है, क्या चीजें इसमें आपको बतानी है, क्या चीजें हमें इसमें समझनी है, वो सारी बातें बता रखा है। मैंने डायग्राम का हेल्प लिया हुआ है, शेड्यूल का हेल्प लिया हुआ है, आंसर्स को पॉइंट में कैसे लिखना है वो बताया हुआ है। जब इस पूरे वीडियो देखोगे तो आपको डायग्राम समझ में आ जाएगा, बनाना आ जाएगा। आप पूरे वीडियो देखोगे तो टेबल क्रिएट करना आपको आ जाएगा, पूरी वीडियो देखोगे तो पॉइंट्स आपके माइंड में बैठ जाएंगे। तो अब बस जब आप टेबल बना लेते हो, डायग्राम बना लेते हो, पॉइंट्स जो आपके मन में आ जाते हैं उस पॉइंट्स को क्या लिखना है वो वीडियो में मैंने बताया हुआ है आपको। वो वीडियो में जाकर के आप एक बार सुन लोगे तो खुद सेल्फ मेकिंग आंसर करो, और आपके पास में जो नोट्स है इसका सॉल्यूशन भी मैंने जो है प्रोवाइड करवाया है। फिलहाल आप क्वेश्चन देख लीजिएगा। तो ये आपके पास में जो मैंने वीडियोस में है, वीडियोस में वीडियो भी मिलेगा और वीडियो के साथ साथ में इसका पूरा सॉल्यूशन आंसर भी पीडीएफ के फॉर्म में आपको मिलेगा। तो वहां पर आप अपने आंसर को उस, उस पीडीएफ को रीड करो, लर्न मत करो, और खुद अपना आंसर मेकिंग करो। आप उसके अगर सत्तर अस्सी परसेंट तक भी अपना लिख देते हो तो इसका मतलब एग्जाम में आपको उसके मार्क्स मिलेंगे मिलेंगे और पूरे ही मार्क्स मिलेंगे। कोई एक एक वर्ड आपका चेक नहीं करता है, आपकी नॉलेज चेक करता है, तो नॉलेज आपके पास में होना चाहिए, बस ये मैटर करता है। अब सवाल ये कि सर ठीक है ये क्वेश्चन है, अब इसकी वीडियो कैसे मिलेगी हमें? तो वीडियो पे आते हैं हम। अगर आप वीडियो पे जाते हैं बच्चे, ये हाँ, तो वीडियो पे अगर आप जाएंगे तो सबसे पहले आपके पास में आ, ये अब वीडियो फॉर इंट्रोडक्शन है आपके पास में, तो खैर माइक्रो का इंट्रोडक्शन है, स्केर्सिटी एंड सेंटर प्रॉब्लम ये आपके पास में आ गया। अब यहां पर अगर आप देखते हैं तो सबसे पहले आपके पास में स्केर्सिटी एंड सेंटर प्रॉब्लम में अब जैसे कि आपके स्टार बनाया हुआ है, तो ये स्टार का मतलब क्या हुआ? स्टार का मतलब ये कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगाया था ना वो या इस वीडियो में मिलेगा, वो इस वीडियो में मिलेगा, देखिएगा। तो यहां पर आपके पास में ये चीजें आ गई हैं। Explain the concept of the property and assumption of the production possibility curve. एक क्वेश्चन था ना कि प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व क्या होता है, तो पूरा का पूरा आपको डिटेल आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा।
एफिशिएंट तो ऑलरेडी वो पहले सेलेक्ट कर चुके हैं, तो अब उससे जो होंगे नीचे जो उससे लेस एफिशिएंट।
तो आपको उस क्वेश्चंस को भी देखने को आपको मिल जाएंगे। तो इसी तरीके से पीपीएफ एंड इकोनॉमिक एंड यहां पर भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आपके पास में Explain the concept of scarcity, how does it give the rise the economic problem.
हाँ जी, तो अब आपके साथ में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं यूनिट वन, जिसमें आपको हम सेंटर कॉलम और आपका पीपीसी का प्रोडक्शन कॉस्ट।
तो तो ये इस तरीके से आप अपने वीडियोस को देख सकते हैं और टेन ईयर्स कॉन्सेप्ट आपका पूरा क्लियर हो रहा है। चलिए बात करते हैं हम आगे कि आप अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में जाते हैं, जैसे मान लीजिए कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस विद आंसर, ये है आपके पास में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इन इंग्लिश, आपके पास में first topic, second demand and supply में क्या क्या क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, explain the law of demand, why does the demand curve slope the downward, differentiate between the change in demand and change in quantity demanded, differentiate between the change in supply and change in quantity supply. कुछ ये क्वेश्चन है आपके पास, एंड डिटर्मिनेंट्स एंड डिमांड भी आपका रहेगा। तो इसके अंदर आप किस तरीके से अपने क्वेश्चन को देखेंगे, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में what is the price elasticity of demand, discuss the determinants of the price elasticity of demand, discuss the factors affecting the price elasticity of demand. ये सब सारे क्वेश्चंस आपके पास हैं, लाइक डिमांड में आप जाते हैं तो डिमांड में अगर आप गए, ये यूटिलिटी आपके पास में आ गई, ठीक है, और डिमांड में गए तो आपके पास में इंडिविजुअल डिमांड के फैक्टर हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्लास डिमांड के फैक्टर्स हैं, rightward shift of the demand curve, इसमें आपको मिल जाएगा डिमांड के ऊपर सारी की सारी स्टोरी, ये सारा कुछ आपको मिल जाएगा। देखिए लॉ ऑफ डिमांड स्टार बनाया हुआ है, लॉ ऑफ डिमांड पूछा था, expansion of demand and diminishing MU, ये reason behind the demand, downward movement along the demand curve, individual demand and factor. तो इसमें आपको राइटवर्ड शिफ्ट के सारे रीजन आपको मिल जाएँगे जो पढ़ाया है, ये सारे क्वेश्चन। तो इस तरीके से आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पूरी एक लिस्ट मिलेगी और आपने ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी अगर आप लास्ट मोमेंट पे अगर आप कवर कर लेते हैं तो आपका एग्जाम में ऑलमोस्ट आपके क्वेश्चंस अटेम्प्ट हो जाएँगे। उसके लिए आपके पास में यही मात्र तरीका है। अब मैं एक यूनिट से एक क्वेश्चन का सिलेक्शन नहीं कर सकता हूं क्योंकि पेपर मैं नहीं बना रहा हूं। अगर वो नहीं आएगा, आप उस भरोसे बैठ जाएँगे तो आपका बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। तो ये इतना बड़ा रिस्क आपके करियर का मैं लेना चाहूँगा नहीं, इसलिए दो से तीन क्वेश्चन है, हाँ इससे बाहर नहीं होगा, ये मेरी पूरी इससे उम्मीद है और लास्ट टाइम भी सब कुछ इसके अंदर से था। तो आप लोग इस क्वेश्चन को कुछ इस तरीके से इस टाइम पढ़ाई करें।
तो यूटिलिटी अब आपके सिलेबस में क्या रहता है, एक आप यूटिलिटी आपके सिलेबस में रहता है और एक आपके सिलेबस में जो है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में इक्विलिब्रियम रहता है, इसमें शटडाउन पॉइंट और मैंने जो है super profit, normal profit and losses ये पॉइंट कवर कर दिया है। बस equilibrium situation and long run supply curve, ये दो टॉपिक रहता है। तो मैं आपके इस क्लासेस को मैं बच्चे 12 तारीख तक, आज 7 तारीख है, 12 तारीख तक आपका सिलेबस पूरा वाइंड अप कर दूंगा। इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देख लीजिए, वीडियो देख लीजिए, स्टार लगा दिए गए हैं। अब आपको इस तरीके से पढ़ना है। अब आपके जो डाउट्स आएंगे, कैसे आप डाउट पूछोगे, तो डाउट आप कैसे पूछेंगे कि जो चीज़ समझ में नहीं आई तो आपके मन में काउंटर क्वेश्चन होगा, सर ऐसा क्यों हुआ ये। तो आप एक क्वेश्चंस की फोटो, सिर्फ फोटो नहीं, उसमें जो मैंने समझाया है या जो चीज़ आपको समझ में नहीं आया और आपके मन में जो बात चल रही है वो एक काउंटर क्वेश्चन, वो आप ऑडियो मैसेज के थ्रू मुझे आप भेजिए तो मैं बेटर, आप इतना लिख के भेजेंगे तो वो शायद मैं समझ नहीं पाऊंगा कि आप क्या पूछना चाह रहे हैं। तो आप उस क्वेश्चन को मार्क कर करके जहां पे समझ में नहीं आया अंडरलाइन कर करके आप ऑडियो मैसेज के थ्रू आप मुझे भेजेंगे, डेफिनेटली आपके डाउट सॉल्व होंगे economics से रिलेटेड। तो उसी समय आपके जो है डाउट को मैं सॉल्व कर दूंगा। क्लियर है बच्चे? तो ये आपके पास में रहा। तो सिलेबस का मैंने बता दिया कि सिलेबस 7 तारीख है भैया, 12 तारीख तक आपका सिलेबस पूरी तरीके से कंप्लीट मिलेगा एग्जाम से तीन दिन पहले। अब आप इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़िए। Thank you ji, thank you so much. आज लाइव सेशन में जुड़ा नहीं कोशिश करी, लेकिन वो लाइव सेशन में आज कनेक्ट नहीं हो पा रहा था, पर मैं सोचा बार बार पोस्टपोन करने से अच्छा मैं क्लास रिकॉर्ड कर करके आपको जो है ये डाल देता हूँ। क्लियर है बच्चे? तो ये क्लासेस रिकॉर्डेड की है मैंने और अब तक ये क्लासेस पहुंच जाएगी और वो सबको डाल करके। अब ऐसा नहीं है कि आ, मैं लाइव आना बंद कर रहा हूँ या फिर लाइव, मैंने क्या कहा कि पहले मैं मेरे पास में जो भी टाइम मिल रहा है उसमें मैं लाइव जाऊँ नहीं जाऊँ, मैं रिकॉर्डेड क्लासेस रिकॉर्ड कर रहा हूँ और वो आपका कोर्स कंप्लीट कर रहा हूँ। कोर्स कंप्लीट करने के बाद मैं आपके स्टार को और अच्छे तरीके से जहां पर आपके पास में होगा टाइटल का नाम और ऊपर से क्लियर हो जाए और आपके मैं 10 ईयर के से ये चीज़ें क्लियर करने इसी तरीके से आऊँगा। देखो 10 ईयर ये, और मैं अपने कंटेंट में वो चीज़ें दिखाऊंगा आपको तो बेटर आप समझ पाओगे। अब 10 ईयर से पूरा क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, प्रॉब्लम स्केरसिटी उसको पढ़ाऊंगा, उसको इतना सुनने का समय आपके पास में भी नहीं है। तो 10 ईयर लेकर आऊंगा। क्वेश्चन नंबर देखो 2022 में जो क्वेश्चन आया था फर्स्ट, मेरे कंटेंट में कहाँ है, ये चीज़ें कहाँ है। मैं बार बार आऊँगा 10 ईयर को सॉल्व करवाने और 10 ईयर का सॉल्यूशन कैसे करवाऊंगा मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि वो क्वेश्चंस कहाँ पर है, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अगर आप 4 साल के क्वेश्चन को भी अच्छे से पिछले कवर कर लेते हैं, पेपर में आपको कुछ भी नहीं छूटेगा। Thank you ji, thank you so much. और जो डाउट है, डाउट के लिए मैं आपके लिए अवेलेबल हूँ, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, पर मैसेज करने का अपना एक टाइम होता है। आप शाम को 8 बजे तक मैसेज करें, मैं आपके डाउट ले लूँगा। 8 मैक्सिमम से मैक्सिमम 9 बजे तक भी मैं आपके डाउट्स ले लूँगा। उसके बाद फिर जो है वो फिर मैं उस पर नहीं आता हूँ WHATS APP पे, तो फिर वो आपके डाउट्स नहीं हो पाते हैं। तो आप मॉर्निंग में ग्यारह बजे से लेकर के रात को 9 बजे तक आप मुझे मैसेज कर सकते हैं।
Thank you ji, thank you so much.